नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस computics lab YouTube technical channel में। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास एक पेन ड्राइव है। पेन ड्राइव या हार्ड हार्ड डिस्क आपके केस में हो सकती है, जिसे आप लगाते ही फॉर्मेट के लिए एक पॉपअप मैसेज सामने आ जाती है और आप फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि भाई ये क्या हो गया, फॉर्मेट के लिए ये क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि फॉर्मेट करने से जो है वो डेटा लॉस हो जाती है। अननोन कैपेसिटी सामने निकल के आ रही है। हो सकती है कि सिक्सटीन जी बी, एट जी बी या पाँच सौ जी बी, वन टी बी की हार्ड डिस्क हो और कैपेसिटी जो है उसकी अननोन दिख रही है और फाइल सिस्टम यानी रिस्टोर डिवाइस डिफॉल्ट पे अगर आप क्लिक करके भी फॉर्मेट करना चाहेंगे N T F S, exFAT या किसी भी फाइल सिस्टम के ऊपर, तो ये फॉर्मेट भी नहीं हो पा रही है। यानी आपकी जो हार्ड डिस्क है या पेन ड्राइव है, हार्डवेयर, वो पूरी तरह से जो है आ, काम करना बंद कर दी है और फॉर्मेट के लिए अचानक से बोल रही है और फॉर्मेट भी नहीं हो पा रही है। जैसा कि अगर आप राइट क्लिक करके भी पेन ड्राइव को फॉर्मेट करेंगे तो ये फॉर्मेट नहीं हो पाएगी। और यहाँ पे देखिए कि अगर मैं एक्सफैट वॉल्यूम के ऊपर अगर मैं फॉर्मेट करना चाहूँ, एक्सफैट क्या होती है फाइल सिस्टम, अगर आप चाहते हैं इस पर मैं वीडियो बनाऊँ तो मैं जरूर इस पर वीडियो बनाकर आपको डिस्क्राइब कर सकता हूँ कि एक्सफैट होती क्या है, किस सिचुएशन में यूज करनी चाहिए। एक्सफैट में भी देखिए ये पेन ड्राइव को फॉर्मेट नहीं कर पा रही है, हार्ड डिस्क को फॉर्मेट नहीं कर पा रही है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक्सफैट में भी एक बार जरूर ट्राई करें, क्योंकि एक्सफैट में समटाइम्स जो है फॉर्मेट कर देती है। ओके, ये केस बिल्कुल ही डिफरेंट है। अगर आप हमारे आई बटन पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे भी मैं एक वीडियो बनाया हूँ कि बिना डेटा लॉस किए हुए भी आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन ये, ये सिचुएशन बिल्कुल ही अलग है। यानी इस सिचुएशन में आपका जो डेटा है वो इंपॉर्टेंट नहीं है, बस हार्डवेयर जो है वो काम करना चाहिए, पेन ड्राइव या हार्ड डिस्क, यानी आपका जो है फॉर्मेट हो जाए वही काफ़ी है, यानी हार्डवेयर जो है काम करना स्टार्ट कर दे। पेन ड्राइव को मैंने निकाल के दोबारा से लगाया है और देखिए दोबारा से लगाने पे भी एक पॉपअप मैसेज सामने आ रही है, फॉर्मेट करने के लिए बोल रही है, format disk, okay, you need to format the disk. तो यहाँ पे एक कमांड प्रॉम्प्ट लॉन्च करें, क्योंकि विंडोज की जो फॉर्मेट टूल है वो फॉर्मेट करने में कैपेबल नहीं है, वो कर, जो है फॉर्मेट नहीं कर पा रही है, लेकिन डिस्क पार्ट कमांड के थ्रू मैं ट्राई करके देखता हूं कि ये एक्चुअली क्या कर पाती है, क्या ये फॉर्मेट कर पाती है या नहीं कर पाती है। लिस्ट डिस्क कमांड यहाँ पे आपको चलाने हैं ताकि आपको पता चले अवेलेबल डिस्क कौन सी है जो हमारे पेन ड्राइव को रिप्रेजेंट कर रही है। सिलेक्ट डिस्क टू, यानी कि हमारे डिस्क टू में जो है पेन ड्राइव है सिक्सटी जी बी, यानी सिक्सटी फोर जी बी मैं पेन ड्राइव यूज कर रहा हूँ और डिस्क टू जो है वो यहाँ पे सिलेक्टेड डिस्क है। तो अब आपको यहाँ पे फॉर्मेट करके ट्राई करना है कि क्या ये डिस्क पार्ट कमांड जो है फॉर्मेट कर पा रही है या नहीं कर पा रही है। क्विक कमांड के साथ देखें यहाँ पे there is no volume selected. अगर आपके केस में ये मैसेज सामने आ रही है इट मीन्स कि इसके ऊपर पार्टीशन क्रिएट नहीं है। कंफर्म करने के लिए आप कमांड चलाएंगे लिस्ट पार्टीशन, तो यहाँ पे देखिए देयर आर नो पार्टीशन, यानी कि अब आप कंफर्म होंगे कि इसके ऊपर पार्टीशन क्रिएटेड नहीं है। तो हम यहाँ पे प्राइमरी पार्टीशन क्रिएट करके देखेंगे कि क्या ये डिस्क टू के ऊपर, यानी जो कि जो हमारा पेन ड्राइव है वो प्राइमरी पार्टीशन क्रिएट कर पा रही है या नहीं कर पा रही है। तो यहाँ पे देखिए कि हमारी जो पेन ड्राइव है उसके ऊपर सक्सेसफुली जो है प्राइमरी पार्टीशन क्रिएट कर चुकी है, जैसा कि आप देख सकते हैं।
तो अब पार्टीशन क्रिएट होने का मतलब है कि ड्राइव क्रिएट हो गई है, लेकिन माय डियर फ्रेंड जब तक आप फॉर्मेट नहीं करेंगे आपकी जो डिस्क के ऊपर है डेटा सेव नहीं होगी, मीडिया तक अब अभी जो है कम्युनिकेट नहीं हो पा रही, हो पाई है, ताकि जो है वो फॉर्मेट कर सके मीडिया को। मीडिया यानी जिसके ऊपर डेटा जो है सेव होती है, फ्लैश डिस्क या पेन ड्राइव या हार्ड डिस्क में जो चिप लगी हुई होती है। हार्ड डिस्क अगर हम बात करें प्लेटर वाली डिस्क वाली, तो उसके ऊपर डिस्क वाली जो है प्लेटर घूमती रहती है, वो मैकेनिकल हार्ड डिस्क होती है। लेकिन अगर हम बात करें एसएसडी वगैरह के चिप केस में, तो वो एक ग्रुप ऑफ चिप असेंबल्ड की हुई होती है एसएसडी हार्ड डिस्क के ऊपर। लेकिन यहाँ पे जो, जो विंडोज़ की फॉर्मेट टूल थी वो, जो कैपेसिटी है वो अननोन कैपेसिटी दिख रही थी, यानी मीडिया तक वो कम्युनिकेट ही नहीं कर पा रही थी जिस मीडिया तक जो है वो डेटा को सेव करती है या फॉर्मेट करती है। लेकिन डिस्क पार्ट कमांड देखिए, क्विक कमांड के थ्रू मैं चलाया हूँ, जीरो परसेंट टू हंड्रेड परसेंट अचानक से जंप करती है। लेकिन अगर आप क्विक कमांड नहीं चलाएंगे तो zero one two three four percent और उसमें टाइम लगती है, कुछ स्टेटस दिखती रहती है आपको। लेकिन मैं आपको एक बार सजेस्ट करूंगा कि फर्स्ट अटेम्प्ट में आप क्विक कमांड के थ्रू ट्राई करें कि क्या पेन ड्राइव या हार्ड डिस्क जो है वो फॉर्मेट हो पा रही है या नहीं हो पा रही है। अगर वो क्विक कमांड के थ्रू फॉर्मेट नहीं कर पा रही है तो आप बिना क्विक कमांड यानी format F S equal to N T F S का इस्तेमाल करें, ताकि आप ये चेक करें कि स्लो मोड में ये फॉर्मेट कर पा रही है या नहीं कर पा रही है। स्लो मोड में जब आप करेंगे तो थोड़ा सा टाइम टेकन होगा, लेकिन हो सकता है कि आपका हार्डवेयर सक्सेसफुली फॉर्मेट हो जाए। यहाँ पे देखिए हमारी जो पेन ड्राइव है वो सक्सेसफुली फॉर्मेट की जा चुकी है, हंड्रेड परसेंट कंप्लीटेड। यानी जहां विंडोज की फॉर्मेट टूल काम नहीं कर पा रही थी, यहां पे डिस्क पार्ट टूल जो है पेन ड्राइव को फॉर्मेट कर पाई है। असाइन कमांड टाइप करें ताकि ड्राइव लेटर जो है वो असाइन हो जाए, माई कंप्यूटर में आपको ड्राइव लेटर दिखना स्टार्ट कर दे। एग्जिट करेंगे, कमांड प्रॉम्प्ट को भी क्लोज करेंगे और यहाँ पे देखिए जो जी ड्राइव है वो एज ए जी ड्राइव हमारा पेन ड्राइव है। और यहाँ पे आप चेक करेंगे कि क्या डिस्क के ऊपर हार्ड डिस्क हो या पेन ड्राइव और डेटा को क्रिएट कर पा रहे हैं, तो येस ऑब्वियसली डेटा जो है यहाँ पे सेव ही सेव भी हो पा रही है, यानी डिस्क के ऊपर डेटा आसानी से स्टोर हो पा रही है। जैसा कि आप देखिए सेव करके मैं बाहर निकला, एक बार मैं पेन ड्राइव को फिर से इजेक्ट करूंगा ताकि ये कंफर्म करूंगा कि क्या पेन ड्राइव या हार्ड डिस्क लगाते ही क्या वो फॉर्मेट वाली पॉपअप मैसेज फिर से तो सामने नहीं आती है। तो हमारे केस में बिल्कुल नहीं आनी चाहिए क्योंकि फॉर्मेट वो प्रॉपरली रूप से हो चुकी है। तो जैसा कि आप देखिए पेन ड्राइव या हार्ड हार्ड डिस्क मैं यहाँ पे लगाया हूँ और ये आ, कोई भी फॉर्मेट वाली जो पॉपअप मैसेज थी वो पॉपअप नहीं की है, वार्निंग नहीं दी है और किसी भी तरह के डेटा को सेव जो है वो आप सेव किए हुए डेटा को आसानी से डिलीट कर पा रहे हैं। राइट प्रोटेक्शन के केस में ये बिल्कुल अलग थी। राइट प्रोटेक्शन अगर आपके पेन ड्राइव या हार्ड डिस्क में आ रही है तो आप हमारे आई बटन पे क्लिक करें जहां पे मैं बताया हूं ओके कि राइट प्रोटेक्शन में आप किस तरह की जो है सिचुएशन हो जाती है, किसी भी तरह की जो है data modify, delete, write, create नहीं कर पाते हैं। यहां पे देखिए एक बार मैं फिर से फॉर्मेट टूल यूज करूंगा विंडोज वाली और सक्सेसफुली जो है फॉर्मेट कंप्लीट हुई है। इट मीन्स अब आपका पेन ड्राइव या हार्ड डिस्क जो भी हो वो आपका प्रॉपरली रूप से काम करना स्टार्ट कर चुका है। तो अगर इस तरह की Windows troubleshooting, hardware troubleshooting वाली वीडियो देखने के लिए आप हमारे computics lab YouTube technical channel को जरूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों, thanks for watching, thank you so much.